नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। तो खास पेशकश है आधा साल पूरा होने पर, यानी कि जून का महीना पूरा हुआ, ये कैलेंडर ईयर तो पूरा हो गया, लेकिन इस कैलेंडर ईयर से आपका मुनाफा पूरा नहीं हुआ होगा। तो हमारी कोशिश है कि जो छः महीने बीत गए उससे हमने जो सीखा, समझा और मुन्ने क्या मिलने वाला मुनाफा है उसकी जरा पूरा एनालिसिस कर लिया जाए। इसलिए कैलेंडर ईयर के हाफ होने पर, यानी कि छमाही पूरी होने पर, जिसको हम आधा साल कहीं पूरे होने पर, अब अगले आधे साल के लिए तैयार रहिएगा। अगले आधा साल इसलिए भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार की अर्निंग्स होंगी जो कि जीएसटी से कंपेयर की जा रही। इस बार अगले छः महीने के अंदर तीन राज्यों में चुनावों की घोषणा होगी। अगले छः महीने चुनावी बुखार बाजार के अंदर चढ़ेगा और अगले छः महीने हो सकता है मार्केट्स के अंदर ग्लोबल फ्रंट पे भी कुछ ऐसी खबरें हैं जिसकी वजह से कुछ एडजस्टमेंट हो जाए। तो इसलिए अगले छः महीने इंपॉर्टेंट है और हमेशा की तरह इतिहास ही आगे फ्यूचर्स को एक नींव देता है। इसलिए हमने पिछले छः महीने में जो स्टडी किया, आने वाले छः महीने में मुनाफा आपके सामने हो जाएगा। दो खास मेहमान आशीष कुकरेजा हमारे साथ जुड़ेंगे, वो आपको ये बताने वाले हैं कि ऐसे शेयर्स कौन से हैं, उनसे हम पांच शेयर जानेंगे। साथ ही संदीप जैन भी हमारे साथ जुड़े हैं इस खास कार्यक्रम में, उनसे भी हम पांच शेयर जानेंगे। ये अगले पांच शेयर हैं। आप ये भी सोच रहे होंगे कि रोज़ रोज़ की ट्रेडिंग से तो मेरा हो गया सिर में दर्द, रोज़ रोज़ की ट्रेडिंग में मैं कहाँ पे पैसा लगाऊं, कहाँ पे कैसे करूं। तो आप एक काम क्यों नहीं कीजिए, इन्हीं पांच शेयरों में से एक दो शेयर ले लीजिए। आपको संदीप पांच शेयर बताने वाले हैं, आशीष जी पांच शेयर बताने वाले हैं, दोनों के पांच पांच शेयर, तीन तीन शेयर, एक एक शेयर भी रख लेंगे तो ये तो तय हो जाएगा कि आपको अच्छा मुनाफा मिलेगा। इसलिए बेहतर रिसर्च के साथ ये हम आपके सामने शेयर उतारना चाहते हैं ताकि अगले छः महीने आप इस उथल पुथल के बीच में सेफ्टी के साथ प्रॉफिट बनाएं। आशीष जी, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने आज हमको समय दिया। ये पांच शेयर आपके साथ डिस्कस करना बहुत अच्छा रहेगा। उम्मीद करते हैं हमेशा की तरह आपके जो एक लॉजिकल आंसर होता है, लॉजिकल रीजनिंग होती है, हमारे बहुत काम आएगी। और संदीप जैन से तो बेहतर कोई इस तरह की पिक्स बता ही नहीं सकता, क्योंकि संदीप जी हमेशा से ऐसी वैल्यू बाय ढूंढ ढूंढ के लाते हैं मार्केट के अंदर, जिसके बारे में शायद काफ़ी सारे निवेशकों को पता भी नहीं होता उस शेयर के बारे में। वो बहुत चर्चित शेयर नहीं होते हैं, लेकिन बहुत चर्चित मुनाफा ज़रूर आपको दे सकते हैं। तो शेयर चलने से पहले आपके पास होना चाहिए। इसलिए दोनों खास मेहमानों को अपने साथ हमने जोड़ लिया। आशीष जी, आपके साथ ही मैं शुरू करूँ। मेरे को पहले तो अगले छः महीने का सिनेरियो बताइएगा।
देखिए, सिनेरियो बहुत एविडेंट है इस समय मार्केट में। जो इंटरेस्ट निवेशक का, फंड्स का या फिर एफआई का, you know कोई भी ऐसा सेगमेंट जो मार्केट को अच्छे से डायरेक्शन दे सकता है, वो इस समय मिसिंग है। क्योंकि इस समय इस तरह मैं हमेशा से बोलता आया हूँ कि ये मनमोहन सिंह जी का जो आखिरी साल था उसकी याद दिला रहा है ये साल। और और वो उस तरीके से आपको समझदारी से इस मार्केट में ऑपरेट करना पड़ेगा। तो अगर आपका व्यू मार्केट में अगले दो तीन साल के लिए रहने का नहीं है और आप हमें आप आपको आदत है छोटे समय के निवेश करने की तो ये मार्केट आपके लिए सही नहीं है because वॉलेटिलिटी आपको परेशान करती है। आठ से दस स्टॉक ही मार्केट की आ, की आ, को स्तर दिए हुए हैं बाकी तो मार्केट कुछ दर्शा नहीं रही। सो, दो साल तीन साल के व्यू से स्टॉक लीजिए। पहला स्टॉक जो मैं रिकमेंड करना चाहूँगा वो है मैग्मा फिनकॉर्प। अभी हम इस बारे में बात भी कर रहे थे पिछले शो में कि किस तरीके से रूरल सेगमेंट जो अब एक चाल चल पड़ा है वो रुकने वाली नहीं है और एक ये बहुत बड़ा साइकिल है जो ग्रोथ की तरफ़ बढ़ रहा है। गवर्नमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव रहे और प्लस उसके बाद जो अच्छा मानसून वो वहाँ पे ये जो मैग्मा का एक कंट्रीब्यूशन है बहुत स्ट्रांग है बहुत बढ़िया फ्रेंचाइज है और ट्रैक्टर सेगमेंट में बहुत अच्छा करती है। मैनेजमेंट में नए नए इनिशिएटिव्स लिए गए हैं और और नए टीम भी आई है जिस करके मुझे लगता है कि अंडर वैल्यूड एनबीएफसी है और मैं यहाँ से आने वाले छह महीने में 200 तक के स्तर देखता हूँ लेकिन उसके ऊपर भी जा सकता है। जैसे मैंने बोला मैं चाहूँगा ये बोलना कि ये स्टॉक्स मैं जो अभी रिकमेंड कर रहा हूँ छह महीने के लिए नहीं दो साल के लिए रिकमेंड कर रहा हूँ।
बिल्कुल, अगले छह महीने के साथ साथ अगर आप दो साल के लिए भी रखना चाहते हैं शेयर को ज़रूर रखिएगा। अभी एक चल रहा है एक वैसे एक जानकारी मैं आपको दे दूँ और मैग्मा फिनकॉर्प के बड़े निवेशकों के साथ बैठक भी चल रही है, उसमें से आज का दिन भी बैठक के लिए इंपॉर्टेंट है। तो मैग्मा फिनकॉर्प इस लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है और जिस ग्रोथ की भी बात बोल रहे हैं उसमें सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजनाएँ हैं। अगर आप उनकी चार योजनाओं को चार साल में याद रखते हैं या पांच योजना को मोटे तौर पर पाँच साल में याद रखेंगे तो एक अफोर्डेबल हाउसिंग भी है। अब यही कंपनी हाल में अफोर्डेबल हाउसिंग सेगमेंट में इन्होंने फोकस बढ़ा दिया है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और दूसरी बात यह है कि Goldman Sachs, H D F C Standard Life, I C I C Pru ने भी इसमें हिस्सेदारी को खरीदा है। ये ऐसा नहीं खरीदा गया, ये सोची समझी रणनीति के तहत है। और मैग्मा फिनकॉर्प रूरल पेनिट्रेशन का एक बड़ा बेनिफिट होगा और ग्रोथ के लिहाज से ग्रामीण भारत में ही सबसे ज़्यादा ग्रोथ परसेंटेज में आपको दिख सकती है। ये कुछ एक रिसर्च जो मैग्मा फिनकॉर्प पे आशीष की राय के साथ आपको मिल रही है। दो सौ रुपये का टारगेट है। ये एक इन्वेस्टमेंट कॉल, रोज के सिरदर्द से बचना चाहते हैं तो इस बार आप मैग्मा फिनकॉर्प पे भी ध्यान रख सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, अब जरा संदीप जी के पास चलते हैं। संदीप जी का पहला शेयर कौन सा है उनसे समझ जानते हैं। आ, संदीप, आप मेरे को बताएंगे आपका अगले छः महीने बाजार को लेकर क्या आंकलन है और आपका पहला शेयर?
हो सकता है कि मार्केट्स बहुत ज़्यादा परफॉर्म ना करे और परफॉर्म करेगा तो भी वो लार्ज कैप्स और जिनके इंडेक्स में वेटेज ज़्यादा है, जैसे कि टीसीएस, इन्फोसिस, रिलायंस, ये टाइप के स्टॉक्स ने इंडेक्स को संभाले हुए हैं। बट समहाउ मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स की पिटाई तो ऑलरेडी हो चुकी है और ऐसा लगता है कि थोड़ी बहुत और हो सकती है। बट समहाउ मुझे ऐसा लगता है कि Mid Cap और Small Cap मार्केट ने क्लासिफिकेशन किया हुआ है by in terms of currency, in terms of rupees, कि भाई ये इतने करोड़ की कंपनी है, इतने लाख की कंपनी है, इतने अरब की कंपनी है। बट मुझे ऐसा लगता है कि कंपनी वैसी ढूंढे जिनका काम बड़े मार्केट कैप जैसा हो और मिल रही है सस्ते में। और सस्ते का मतलब है कि छोटे मार्केट कैप की कंपनी, मगर मार्केट पूरे India का हो, जिसको जीएसटी का बहुत बेनिफिट मिला हो, वन India वन मार्केट, और जिस तरीके से जीएसटी और जो डिमोनेटाइजेशन के बाद जो अनऑर्गेनाइज से जो ऑर्गेनाइज्ड पे आया है उसका जो बेनिफिट मिलेगा, रूरल India का बेनिफिट, डिजिटलाइजेशन का बेनिफिट, एक्सपोर्ट्स का बेनिफिट क्योंकि करेंसी टूटा हुआ है, फिर फार्मा अच्छा खासा कॉन्ट्रारियन बेट है, होटल्स, तो इन टाइप के सेक्टर से स्टॉक्स को चुनना चाहिए। और यही ये पांच छह सेक्टर्स है, पांच छह थीम्स है जिसमें मैंने आज के शो में पांच स्टॉक्स पिक की है।
ठीक है, तो आपका पहला शेयर कौन सा है संदीप जी?
Uh, मैंने चुना है बिल्डिंग मटेरियल से है रैमको इंडस्ट्रीज। इनफैक्ट इस सेगमेंट में मैंने चारों पांचों स्टॉक पहले भी रेकमेंड किए हुए हैं। एवरेस्ट है, एचआईएल है, विशाखा इंडस्ट्रीज है, रैमको इंडस्ट्रीज। रैमको थोड़ा कम चला हुआ और मुझे ऐसा लगता है कि मैंने 270-75 के लेवल्स पे भी आपके चैनल में अप्रैल के महीने में रेकमेंड किया और वहां से देखिए आज दो सौ बाईस रुपये के लगभग है। रीजन बीइंग कि Mid Cap और Small Cap की अच्छी खासी पिटाई हुई है और पिछले दो तीन महीनों में ज़बरदस्त टूटे हैं स्टॉक्स, और वैसा ही ये एक रीज़न है कि हो सकता है कि उन लेवल्स पे जिन्होंने लिए वो फंसे हुए हों, तो मुझे ऐसा लगता है कि इन लेवल्स पे अब अच्छा खासा एवरेजिंग किया जा सकता है। बहुत ज़्यादा डाउनसाइड लगती नहीं है। खास बात यह है कि इस कंपनी के बारह प्लांट्स है अक्रॉस साउथ एशिया, सिर्फ India में ही नहीं है, और करीब आठ हज़ार स्ट्रॉन्ग पार्टनर नेटवर्क। अब जो मैं बात कह रहा था कि लार्ज कैप के तरीके का मार्केट डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है इनका, तो जब आठ हज़ार पार्टनर्स का नेटवर्क है तो आप सोचिए कोई भी नया प्रोडक्ट इनको लॉन्च करने में टाइम ही नहीं लगेगी, उसको पॉपुलर करने में या उसको सेल करने में। जिस तरीके से एचआईएल को देखिए आप, तीन सौ रुपये, छः सौ रुपये से आज दो हज़ार रुपये के लेवल्स पे है। हो सकता है कि ये कंपनीज भी उनको फॉलो करके कुछ ऐसा ही प्रोडक्ट लाए। रैमको इंडस्ट्रीज के साथ दूसरी रैमको सीमेंट्स, रैमको सिस्टम्स, ये इस ग्रुप की कंपनी है, वन बिलियन डॉलर ग्रुप की कंपनी है। तो मुझे लगता है कि आठ के पी मल्टीपल पे ये स्टॉक चल रहा है, बहुत ही सस्ते price to book value multiple भी, भी है, अंडर परफॉर्मर है, बिल्कुल इस स्टॉक पे दाव लगाना चाहिए। दो सौ नब्बे का मैंने पहला टारगेट दिया और आराम से ये सवा तीन सौ तक जा सकता है आने वाले एक से डेढ़ साल में।
हम्म काफ़ी सारे लोगों को रैमको इंडस्ट्रीज़ के अगर बिजनेस के बारे में नहीं मालूम, तो अगर आप कभी भी किसी बड़े शहरों में इंडस्ट्रीज़ को देख रहे हैं ना, तो उसके इंडस्ट्री का या फिर हाउसिंग का जो मेजोरिटी काम है वो रैमको इंडस्ट्रीज़ के पास भी हो सकता है। साउथ ईस्ट एशिया की बड़ी कंपनी में से एक है और आप इनका ग्रीन कॉर, ह्यूलेक्स नाम के दो तीन ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि काफ़ी पॉपुलर भी हैं। आप इनकी वेबसाइट पे जाएंगे ना, आपको वहीं से साफ पता लग जाएगा ये किस सेगमेंट की बात हो रही है। दो सौ नब्बे रुपये का टारगेट है इसमें। और संदीप जी की राय, इसमें खरीदारी करके चलें। एक दो चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है वो इनके नंबर्स का भी है, इसमें नंबर में अच्छी ग्रोथ दिखी है। और साथ ही साथ एक और चीज़ जो हमको दिखी इंपॉर्टेंट वो ये थी कि ये बावन हफ्तों की ऊंचाई से शेयर करीब करीब तैंतीस परसेंट नीचे है। इसका मतलब आपको वैल्यूएशन को लेकर भी चिंता नहीं होनी चाहिए। और इसका जो साठ परसेंट मुनाफा बढ़ा था क्वार्टर फोर के अंदर, जो मैं आपको नंबर्स की बात बोल रहा था, भारत के अलावा श्रीलंका में भी इनकी यूनिट्स हैं। ये सारे के सारे बेनिफिट रैमको इंडस्ट्रीज के साथ जुड़ते हैं। तो ये शेयर आपको लिस्ट में आ गया है, दो सौ बीस रुपये का टारगेट है, अभी चल रहा है दो सौ नब्बे रुपये का टारगेट है, अभी चल रहा है दो सौ बीस। आगे बढ़ते हैं, अब जरा आशीष से जानते हैं उनका एक और शेयर। आशीष जी, आपका दूसरा शेयर कौन सा है?
देखिए, दूसरा शेयर ओरिएंट इलेक्ट्रिक करके है, जो हाल ही में डीमर्ज हुई थी ओरिएंट पेपर से और सी के बिरला ग्रुप की कंपनी है। अब अब जैसे मैंने आपको बोला कि जो प्रेडिक्टेबल मॉडल्स हैं इस मार्केट में, जहां पर आपको पता है कि जो जो सेगमेंट्स अभी गवर्नमेंट के रिफॉर्म्स के बाद स्ट्रक्चर्ड हुए हैं, वहां पे जो उम्दा ग्रोथ आएगी और फैन के बिजनेस में चैंपियन रही है ये कंपनी। India का 60 परसेंट एक्सपोर्ट ये करती है। India की जो फैन मार्केट है उसका 25 परसेंट मार्केट शेयर रखती है और और बढ़ाना चाहती है। एकदम कॉर्नर जिसे कहते हैं किया हुआ है मार्केट शेयर और और प्रीमियम सेगमेंट में बहुत तेजी से आगे इनिशिएटिव्स बढ़ा रही है जो 5000 से ऊपर के फैन होते हैं। सो, मुझे तो कोई नो ब्रेनर जैसा स्टॉक लगता है आपके पोर्टफोलियो में रहना चाहिए। जो अगर India में कंजम्पशन ग्रोथ है, अफोर्डेबल हाउसिंग और हाउसिंग की ग्रोथ है, स्मार्ट सिटीज की ग्रोथ है, तो ये सेगमेंट तो एकदम सेफ सेगमेंट लगता है। और एलईडी में अब जहां पे गवर्नमेंट भी बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है और साफ साफ कर चुकी है कि अब वहां पे हर स्टेट गवर्नमेंट वहां पे कुछ इनिशिएटिव ले रही है, तो वहां पे इनको बहुत अच्छा मौका मिलेगा। So like I said on risk of being repetitive, दो साल के नजरिया रखे तो नो ब्रेनर स्टॉक है, बट रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, आने वाले तीन छह महीने में भी मूवमेंट आ सकती है। तो ये एक स्टॉक है जो आप ऐड कर सकते हैं अपने पोर्टफोलियो।
बिल्कुल, ओरिएंट इलेक्ट्रिक या इसको ध्यान में रखिएगा। वैसे भी सी के बिरला ग्रुप की एक कंपनी है, बिरला ग्रुप की कंपनी अमूमन अच्छा प्ले देती हैं, आपको इनके और ग्रुप कंपनी से पता लग ही जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात है, ना केवल फैन, लाइटनिंग और अब ये स्विच गियर कारोबार में भी है, जहाँ पे मार्जिन बहुत अच्छे मिलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है जो आशीष हमको बता रहे हैं। एक तो एक्सपोर्ट भी करती है तो करेंसी बेनिफिट भी है, डोमेस्टिक ग्रोथ अपने आप में ज़्यादा है, सात परसेंट की जीडीपी इन्हीं कंपनीज के बदौलत ही आएगी, इन्हीं की ग्रोथ आपको दिखेगी अर्थव्यवस्था में, देन हम सेवन परसेंट जीडीपी ग्रोथ करेंगे। अगर एग्रीकल्चर में कुछ ज़्यादा सब्सटैंशियल ग्रोथ नहीं आती है तो कम से कम मैन्युफैक्चरिंग या सर्विसेज सेक्टर की ग्रोथ आनी चाहिए, तभी सात परसेंट जीडीपी ग्रोथ का सपना पूरा होगा। सरकार इसमें पूरी तरह से तैयार भी है, इसलिए ये इन्वेस्टमेंट की कॉल है। आपको कंजम्पशन थीम देगा, आपको एक्सपोर्ट का बेनिफिट मिलेगा। ओरिएंट इलेक्ट्रिक ध्यान रखिएगा, इस शेयर के अंदर भी खरीदारी करा एक सौ पचास का टारगेट है। आ, संदीप जी, आपका दूसरा शेयर कौन सा है?
आ, मैंने जैसा कहा कि कॉन्ट्रेरियन बेट ढूंढना चाहिए और जो कि चला नहीं है पूरे दस साल में और वैसा एक सेक्टर है होटल सेक्टर और होटल सेक्टर में देखिए बहुत सारी होटल्स है जो कि वैल्यू वाइज बनती है और अब ऐसा लगता है कि जो टूरिज्म पे जो ऑलरेडी सरकार का फोकस था उसका काफ़ी बड़ा बेनिफिशियरी ये सेक्टर रहा है और रियल एस्टेट की प्राइजेस काफ़ी नीचे आने के बाद करेक्शन होने के बाद ये और भी अट्रैक्टिव हो गए हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि एक होटल है सिंक्लेयर्स होटल्स जो कि बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है बट अगर आप नॉर्थ ईस्ट और ईस्ट ऑफ India में जाएंगे, अगर आप शिलोंग दार्जिलिंग जा रहे हैं या सिलीगुड़ी जा रहे हैं या कालिम्पोंग जा रहे हैं या दुआर्स जा रहे हैं या कोलकाता में भी इनकी नई प्रॉपर्टी आने वाली, वहाँ पे इस इनकी प्रॉपर्टीज़ करीब 25-30 सालों से और बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रही है। वहाँ पे आप देखेंगे तो एक तरीके से जिस तरीके से इन्होंने मैनेज किया बिजनेस को, और जनरली होटल सेक्टर में देख रहे हैं कि उनकी बैलेंस शीट ब्लीड कर रही है। अगर आप लीला होटल को देखें या और भी बड़ी ब्रांड्स देखें, सबकी बैलेंस शीट की क्वालिटी अच्छी नहीं है, बट इस होटल ने, इस पर्टिकुलर मैनेजमेंट ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से small and sweet, short and sweet तरीके से इन्होंने बहुत अच्छे से मैनेज किया अपनी बैलेंस शीट को। और आप खास बात देखिए, 230 करोड़ की मार्केट कैप है, बट uh, सबसे बढ़िया बात है कि इनकी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो कि होटल सेक्टर में बाकी सबकी आठ नौ दस के नीचे सिंगल डिजिट में, इनकी अट्ठारह परसेंट। और ख़ास बात यह भी है कि जनरली होटल्स के बिजनेस में अगर आप जाते हो तो डेट्स लेते हैं, बट इस कंपनी ने डेट नहीं लिया है, जीरो डेट कंपनी है। सबसे बढ़िया चीज़ और लगती है यही। और आप अट्ठारह उन्नीस के पी, पी मल्टीपल पे जीरो डेट कंपनी मिले और इतने अच्छे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। और साथ में एक और बात है, प्रमोटर बैकग्राउंड वो भी बेहतरीन है। आप देखिए प्रेसमैन ग्रुप बहुत फेमस है, कैलकाटा बेस्ड ग्रुप है। फिर आप आ, कुछ मित्तल्स की भी स्टेक इसमें आई है। मित्तल्स का मतलब जो प्लाईवुड से रिलेटेड मित्तल्स है, not the steel baron Mittals. तो इन टाइप के जब प्रमोटर्स एंट्री लेते हैं और नए इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं और कई पीएमएस जो चलाते हैं, बुटीक पीएमएस वालों के भी रडार पे ये स्टॉक है, तो मुझे लगता है कि इस लेवल पे बिल्कुल लेना चाहिए स्टॉक को। डाउन साइड रिस्क बहुत ज़्यादा है नहीं और अपसाइड मुझे लगता है कि ये आराम से आने वाले कुछ क्वार्टर्स में ये पाँच सौ रुपये क्रॉस करेगा और 510 से लेकर 525 का टारगेट <coughs> मेरे हिसाब से ये अचीव कर लेगा।
ठीक है, मार्केट को वैसे वो शेयर ज़्यादा पसंद आता है जिस पे किसी तरह का कोई कर्ज नहीं है। ऐसी चीज़ भी मार्केट को पसंद आने लगी जहाँ पर डिस्पोजेबल इनकम का प्रोपोर्शनेट हिस्सा काफ़ी अच्छा खर्च होता हो। और एक रिपोर्ट के तहत हमको ये बात पता लगी कि अब लग्जरी पे, यानी कि जो घूमने फिरने पे और अपने आ, इस तरह के इवेंट्स पे अब करीब करीब 25 से 30 परसेंट हम खर्च करते हैं साल का डिस्पोजेबल इनकम का जो हिस्सा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरह की होटल्स की ग्रोथ के लिए, क्योंकि अगर आपके होटल विदेश में नहीं है और आपके होटल ऐसी जगहों पर हैं जहाँ पे टूरिस्ट का फ्लो थोड़ा लिमिटेड है, तो डोमेस्टिक ग्रोथ होनी चाहिए। और ये बात दिखाती है इसके मैनेजमेंट से जहाँ पे डेट फ्री है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है इनका डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है और तो काफ़ी कुछ आपको संदीप जी ने बताई दिया। तो सिंक्लेयर होटल्स जो है 411 का आप प्राइस है और 510 का एक टारगेट रखिएगा। आशीष जी, मैं आपके पास वापस आ रहा हूँ, एक शेयर मेरे को और बताइए जो आपको लग रहा है कि बेहतर इन्वेस्टमेंट की कॉल है एक।
देखिए, एक शेयर है पौषक लिमिटेड जो एलेम्बिक की ग्रुप की कंपनी है और स्पेशलिटी केमिकल ये सेगमेंट जो है वो बहुत अगेन जैसे मैंने बोला और रिस्क ऑफ बीइंग रिपीटिटिव एक प्रिडिक्टेबल ग्रोथ सेगमेंट रहा है और कंपनी ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर पिछले कितने ही समय से ग्रोथ दिखाई है और एग्रोकेमिकल सेगमेंट में एक उम्दा प्लेयर इमर्ज होकर आई। अभी अभी हाल फिलहाल में उन्होंने बायबैक भी अनाउंस किया है और उसके बाद से स्टॉक में भी एक्शन देखने को मिला, बट फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग कंपनी लगती है और मुझे लगता है कि यहाँ पे जो एग्रोकेमिकल स्पेस है वहाँ पर निवेश आपको बढ़ता हुआ दिखेगा। तो पौषक लिमिटेड आप एक ऐसा स्टॉक है जो 1800 के टारगेट से इन आने वाले तीन से छह महीने में ज़रूर देख सकते हैं।
ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखें, दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं कि इनका जो सेल्स है, क्वार्टरली सेल्स, वो बहुत अच्छे तरीके से बढ़ रही है और मेरे पास जो डाटा है उसके अकॉर्डिंग ये करीब सैंतीस करोड़ रुपए का इस बार मुनाफा सेल्स का इन्होंने दिखाया। साथ ही साथ इनकी प्रॉफिटेबिलिटी, जिसको हम पीबीटी कहते हैं, बिना टैक्स के आय वाली आय, वो भी करीब अब दस करोड़ रुपए के आसपास आ चुकी है। ये पिछले चार तिमाही से बढ़ते हुए ट्रेंड के साथ है। साथ ही इसका पैट, जिसको हम एक्चुअली मुनाफा कहते हैं, टैक्स के साथ जोड़ के उसके अंदर भी सत्तर परसेंट की ग्रोथ हमको आती हुई दिखी है एक क्वार्टर से दूसरे क्वार्टर, यानी कि एक तिमाही से दूसरी तिमाही में। वैसे ये भी अपने अब पिछले चार तिमाहियों में सबसे ज़्यादा हुआ है और साथ ही ग्रोथ का परसेंटेज अच्छा है और सभी की सभी चीज़ें कहीं ना कहीं इसके अंदर इंडिकेटिव दे रही है आपको। केमिकल की है, नीश प्ले है, ये चलता भी अच्छा है, इनके अंदर मूव भी अच्छा रहेगा। आप इस पर एक बार टारगेट अठारह सौ का रखिए। पौषक लिमिटेड नाम भी काफ़ी अच्छा है, पौषक लिमिटेड, आप इस पर ध्यान रख सकते हैं। अच्छा संदीप जी, आपकी तीसरी कंपनी कौन सी है?
सीडीएसएल। देखिए ये स्टॉक एक बेहतरीन थीम है India की, जो डिमोनेटाइजेशन के बाद और जीएसटी और ये सब के बाद डिजिटलाइजेशन पे जो सरकार का फोकस रहा है, तो उसका एक बहुत बड़ा बेनिफिशियरी ये पर्टिकुलर सेक्टर भी रहेगा। और डुओपोलिस्टिक बिजनेस है, देखिए एनएसडीएल और सीडीएसएल, और इन दोनों कंपनीज में भी सीडीएसएल बहुत ज़्यादा पॉपुलर और बहुत फास्ट ग्रो कर रहा है। जो भी नए डीमैट अकाउंट्स आ रहे हैं वो ज़्यादा सीडीएसएल में आ रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से India में डीमैट अकाउंट्स का जो नंबर्स है वो बहुत कम, अगर आप अब्रॉड में देखें तो 75% तक के भी रेशियोज हैं कंट्री में कि जहाँ पे सारों के पास डीमैट अकाउंट्स है, बट India में समहाउ बहुत कम है। तो मुझे लगता है कि अभी तो कुछ हुआ ही नहीं, अभी तो शुरू हुई है स्टोरी। और जिस तरीके से मार्कशीट्स तक की भी डीमटेरियलाइजेशन की बात की जा रही है, इंश्योरेंस पॉलिसीज, टर्म प्लान सबको डीमटेरियलाइज कर रहे हैं। और आप साथ में देखिए शेयर्स का जिस तरीके से आईपीओज आने वाले हैं, बड़े आईपीओज, इवन एनएसई का आईपीओ जब आएगा तो मुझे लगता है कि बहुत ज़बरदस्त तरीके से डीमैट अकाउंट्स खुलेंगे। और पिछले एक साल में हमने देखा है जिस तरीके से बाईबैक्स और ये सब की अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है, तो डीमैट अकाउंट्स अच्छी तादाद में खुल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से सीडीएसएल।
जिस तरीके से करेक्ट किया ऊपर के लेवल से और इन लेवल्स पे एकदम नो ब्रेनर लगता है, डाउन साइड रिस्क बहुत कम लगती है और बिल्कुल यहाँ पे ग्रैब करना चाहिए, एक्यूमुलेट करना चाहिए। नीचे जाए तो भी घबराए नहीं, इतना रोबस्ट, इतना strong business model, duopolistic near monopoly मान लीजिए आप, दो ही कंपनी है, तो मुझे लगता है कि यहाँ से और जो ग्रोथ कंपनी दे रही है, आप खास बात देखिए कि ग्रोथ भी अब आने वाले दिनों में कंपनी देगी और सिर्फ 27 के पी मल्टीपल पे ये स्टॉक अवेलेबल है और डेट्स तो ज़रूरी है ही है कि नहीं होगा इन कंपनियों में क्योंकि एसेट लाइट मॉडल है और प्लस ये लोग कमोडिटी की भी डिपॉजिटरीज और ये सब में घुस रहे हैं। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल यहाँ पे ये स्टॉक को लें और करीब मैंने टारगेट बहुत छोटा दिया, 320 का दिया है क्योंकि एक बार जल्दी अचीव हो जाए, बट अदरवाइज सवा चार सौ तक के टारगेट्स हैं मेरे लिए और मुझे ऐसा लगता है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए बाय एंड फॉरगेट वाली स्टोरी है, बिल्कुल लेके रखे पोर्टफोलियो में, बहुत बड़ा रिटर्न देगी।
बिल्कुल बाय और फॉरगेट वाली स्टोरी है, सब कुछ संदीप जी ने आपको बता दिया, लेकिन एक चीज़ मैं और इसमें ऐड कर दूँ, ये सी डी एस एल अब उस तरह की कंपनी है, अब जो लोगों का सेविंग का तरीका है या इन्वेस्टमेंट का तरीका है वो भी काफ़ी हद तक बदला है पिछले पाँच सालों में। आने वाले दस सालों में तरीका और भी बदलेगा और इसमें इक्विटीज़ की तरफ जो रुझान है वो तेज़ी की तरफ बढ़ेगा। अगर इक्विटीज़ की तरफ बढ़ रहे हैं इसका मतलब डीमेट अकाउंट तो होगा ही, और होगा तो सी डी एस एल या एन एस डी एल से ही आप जुड़ेंगे और 60 परसेंट मार्केट शेयर ऑलरेडी इनका हो चुका है। तो सी डी एस एल तीन सौ बीस रुपये का टारगेट है, आप इस पेपर जरूर ध्यान रखिएगा। एक और बेहतरीन इन्वेस्टमेंट कॉल ये संदीप जी की तरफ से है। अब जानते हैं कुछ और अच्छे शेयर्स जो अच्छा मजबूत दे सकते हैं, क्योंकि छः महीने जब पूरे हुए हैं ना तो हमको ऐसा लगा कि आपके सामने इन्वेस्टमेंट की कॉल ज़रूर ऐसी रखनी चाहिए जो आने वाले समय में अच्छी ग्रोथ दिखाए। हलचल भरा साल रहने वाला है, लेकिन आप शांति से पैसा बनाएं। तीन शेयर ऑलरेडी आपको बता चुके हैं आशीष, उसमें मैग्मा फिनकॉर्प है, ओरिएंट इलेक्ट्रिक है, पोशक लिमिटेड है। आशीष चौथा शेयर आपसे और चाहिए।
देखिए, चौथा शेयर जो है वो हिम्मत सिंह का करके जो कंपनी है, जो vertical integrated you know export play है और अब अब बहुत ही उम्दा जो राइट्स उन्होंने एक्वायर कर लिए हैं, ब्रांड्स एक्वायर किए हैं यूएस सब्सिडी से, और उसके बाद you know उनकी जो खुद की अब यान और और बाकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज आगे बढ़ी है, तो आई थिंक मार्जिन्स बहुत परफेक्ट हो जाएंगे। जो उनका मेन सेगमेंट है वो जो बेडशीट का सेगमेंट है और टावल का सेगमेंट है, वहाँ पे going ahead after these initiatives एक अच्छी ग्रोथ की एक्सपेक्टेशन है। Again a very unique play, like I said, a vertically integrated play जहां पर आपका रिटेल जो है वो इंटैक्ट है with acquisition of brands and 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 you know confirm clients in these markets, और प्लस आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज हैं। सो आई थिंक और बहुत स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट है, बहुत स्ट्रॉन्ग पेडिग्री है मैनेजमेंट की, तो ये एक स्टॉक है जो आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे uh, ले सकते हैं।
ठीक है, वैसे तो आशीष की जो कॉल होती है वो कभी फेल होती नहीं है, लेकिन आशीष ये कम ही बोलते हैं कि कॉर्पोरेट यहाँ पे ठीक है, कॉर्पोरेट अर्निंग्स ठीक है, कॉर्पोरेट का बिहेवियर ठीक है, और उसमें हिम्मत सिग्ना सीड ये का कंपनी उनकी लिस्ट में आ रही है, तो इस पर तो और ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। खैर आशीष, एक शेयर और है आपकी लिस्ट में, वो है मैक्स India, जरा इसके बारे में मेरे को बताएंगे?
देखिए मैक्स India अनिलजीत सिंह ग्रुप में जो कंपनी है वहाँ पे आपको you have hospitals and and जो अब प्योर जो प्ले है वो ये है कि इस इस प्राइसिंग में जो इस स्टॉक में आप, अगर आप वैल्यूएशंस को थोड़ा क्लियरली समझने जाएँ तो जो इंश्योरेंस में इनका स्टेक है वो आपको if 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 I can not say more एक तरीके से फ्री में मिल रहा है। और कहीं ना कहीं वहाँ पर आगे जाके आपको बहुत सारे देख सकते हैं न्यूज़ आते हुए देख सकते हैं फंड आप आप देखेंगे कि कंपनी उठाएगी और उसके बाद जो हॉस्पिटल सेगमेंट है वहाँ पर तो अब बाकी हॉस्पिटल तो आप देख ही रहे हैं क्या दौर से निकल रहे हैं तो वहाँ पर इनको फ़ायदा हो रहा है। So I I think clearly ये एक नो ब्रेनर जैसा लगता है purely on the valuation basis अगर आप इंश्योरेंस बिजनेस को इसमें uh, ठीक से कंट्रीब्यूट uh, दे दें तो आई थिंक विदाउट डाउट सौ रुपये के आसपास का रेट बनता है। लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। uh, तीन से छः महीने का नब्बे रुपये का टारगेट बनाइए लेकिन बड़ी लंबी का अवधि का अगर हम नजरिया रखें तो अच्छा रहेगा।
ठीक है, आशीष के पाँचों के पाँचों शेयर पूरे हुए यहाँ पे। मैग्मा फिनकॉर्प की तरफ से, ओरिएंट इलेक्ट्रिक, पौशक लिमिटेड, हिमत सिग्ना सीड है और साथ ही मैक्स India, ये पाँचों के पाँचों शेयर आशीष की लिस्ट में हैं। लेकिन संदीप जी के अभी दो शेयर और बाकी हैं, जरा वो सूची भी पूरी कर लेते हैं ताकि दस शेयर का पूरा पोर्टफोलियो हमारा तैयार हो जाए, ताकि हमको पता हो कि आने वाले छः महीने में इन दस शेयरों के साथ तो हमको चलना ही, इनमें कुछ ना कुछ हमारा होना ही चाहिए। तो संदीप जी, आपकी तरफ से तीसरा शेयर कौन सा है?
चौथा चौथा शेयर है Hinduja global solutions.
माफ कीजिए, चौथा, यस।
In fact या ये स्टॉक भी ऐसा है कि देखिए आप जिस तरीके से करेंसी डिवैल्यू हुई है तो उसका बेनिफिशियरी सर्टेनली ये जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड आईटी कंपनीज है वो रहेंगी। और कुछ दिन पहले मैंने आप ही के चैनल पे फर्स्ट सोर्स लिमिटेड भी रेकमेंड किया था और वैसी टाइप की बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग और आ, कुछ एनालिटिक्स और डिजिटल बिजनेसेस में है, ऑटोमेशन के बिजनेसेस में है। और वो स्टॉक देखिए आप चालीस रुपये से ख़राब मार्केट में भी 85 तक गया और अब वापस से करेक्ट होकर सत्तर रुपये के लगभग आया है। और वैसा ही एक हिंदुजा ग्लोबल सोल्यूशन जो कि बहुत ही अच्छे कॉरपोरेट ग्रुप से हिंदुजा ग्रुप की कंपनी आप देखिए वहाँ की दूसरी कंपनियाँ इंडसइंड बैंक है या आप अशोक लेलैंड बोलिए, वो सारे के सारे अच्छे चल रही है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हिंदुजा ग्लोबल सोल्यूशंस को वैल्यूएशंस के लिहाज से देखिए तो सिर्फ आठ के पी मल्टीपल पे ये स्टॉक अवेलेबल है और करीब एक सवा के price to book value multiple पे। अगर आप दूसरे आईटी कंपनीज को देखें तो उनके पी मल्टीपल्स भी बहुत हाई हैं और उनके price to book multiple multiples तो बहुत ज़्यादा हाई है। और ख़ास बात यह भी है कि पिछले एक साल में इस कंपनी ने नेगेटिव सवा बारह परसेंट का रिटर्न दिया है और ऊपर के लेवल्स थे एक हज़ार सैंतीस रुपये, वहाँ से करेक्ट होके करीब तीस परसेंट करीब ये करेक्ट हुआ है। तो मुझे लगता है कि जिस कारोबार में ये कंपनी है, जो प्रॉफिटेबिलिटी के साथ ये काम कर रही है और जो वॉल्यूम्स पे काम कर रही है, एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा का वॉल्यूम है कंपनी का और अच्छा खासा पैट भी है, तो मुझे लगता है कि और इक्विटी भी कोई बहुत बड़ी नहीं है, बिल्कुल इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए।
और आने वाले एक साल में तो अच्छा टारगेट अचीव करेगा ही, बाकी तीन से छः महीने की अवधि में मुझे ऐसा लगता है कि एक हज़ार चालीस तक का टारगेट ये आराम से अचीव कर सकता है।
ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपका पांचवा शेयर कौन सा है संदीप जी?
पांचवा है आरती ड्रग्स। जैसा कि मैंने कहा कि मैंने कोशिश की है कि सारे सेक्टर के एक एक लें और आरती ड्रग्स जो कि फार्मा स्टॉक्स में आप देखिए पिछले कुछ दिनों में जो नहीं चला था और लास्ट में जून के सेटलमेंट में फार्मा स्टॉक्स बहुत अच्छा परफॉर्म किए, तो लार्ज कैप्स तो किए ही है, सन फार्मा, सिप्ला, ल्यूपिन, ये सब डॉक्टर रेड्डीज ने परफॉर्म किया। तो वैसे ही एक छोटा स्टॉक इनफैक्ट जो Mid Cap फार्मा स्टॉक्स है वो भी बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं वैल्यूएशंस के लिहाज से भी और उनके परफॉर्मेंस के लिहाज से भी। और ख़ास बात ये भी है लार्ज कैप्स और जो एफ में स्टॉक्स रहते हैं जब वो सेक्टर नहीं चलता तो अच्छी खासी पिटाई हो जाती है, बट कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं फार्मा में भी जिनकी पिटाई इस बुरे वक्त में भी नहीं हुई। अगर आप पिछले तीन साल देखें तो फार्मा के जो इन्वेस्टर्स थे वो लोग काफ़ी ख़राब समय से निकले हैं। अब मुझे ऐसा लगता है कि आरती ड्रग्स बिल्कुल जो पंद्रह के पी मल्टीपल पे चल रही है और ऊपर के लेवल से भी अच्छा खासा करेक्ट कर चुकी है। आप देखिए सात सौ पिचासी का 52 वीक हाई है और वहां से ये 535-40 के लगभग है। बिल्कुल इस स्टॉक में निवेश करना चाहिए। और ख़ास बात यह भी लगती है कि फार्मा स्टॉक्स जो ऑलरेडी कॉन्ट्रारियन बेट के हिसाब से लेना चाहिए, डाउन साइड रिस्क बहुत ज़्यादा लगती नहीं है। जैसे कि आईटी को फ़ायदा हो रहा करेंसी डिवैल्यूएशन का, वैसे इस पर्टिकुलर <coughs> सेक्टर को भी होगा। और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दूसरे जो पीयर्स के मुकाबले बहुत अच्छा, अगर सिप्ला की देखें तो सिर्फ सात परसेंट है, पिरामल एंटरप्राइजेस की नौ परसेंट है, बट यहाँ पे साढ़े सत्रह परसेंट की है। तो मुझे लगता है कि बिल्कुल इस पर्टिकुलर कंपनी में निवेश करना चाहिए। इसकी ग्रुप कंपनी आरती इंडस्ट्रीज भी है, दोनों ही ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही है मार्केट्स में और मेरे हिसाब से ये स्टॉक आराम से अपना जो टारगेट है छः सौ सत्तर का तीन से छः महीने में अचीव कर सकता है।
ठीक है संदीप जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, बताने के लिए अलग अलग स्टॉक्स। तो आशीष के शेयर्स भी आपके सामने और संदीप के भी सारे के सारे शेयर्स आपके सामने। उम्मीद करते हैं अगले छः महीने भले ही मार्केट के अंदर उतार चढ़ाव रहे, लेकिन आपका पोर्टफोलियो स्टेबल रहे और स्टेबिलिटी के साथ अच्छा मुनाफा भी आए। उम्मीद करते हैं दस शेयर बहुत कम आएंगे आपके। संदीप जी शुक्रिया आपका, आशीष बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। फिलहाल इस कार्यक्रम से इतना ही, नमस्कार।